नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में क्रिया विशेषण पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने क्रिया पढ़ लिया है, क्रिया किसे कहते हैं। आज हम वही पढ़ेंगे क्रिया की विशेषता। तो चलें बढ़ते हैं आगे, क्रिया विशेषण की परिभाषा देखते हैं। वह शब्द जो हमें क्रियाओं की विशेषता का बोध कराते हैं क्रिया विशेषण कहलाते हैं। क्रिया क्या है? किसी काम को करने या होने को क्रिया कहते हैं, तो उसी की विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे हिरन तेज भागता है, भागना क्या हो गया? क्रिया। इसकी विशेषता क्या है? हिरन तो भाग रहा है, लेकिन कैसे भाग रहा है? तेज भाग रहा है, तो इसलिए तेज क्या हो गया? क्रिया की विशेषता हो गई। तो क्रिया विशेषण के दूसरे उदाहरण को देखते हैं। वह धीरे धीरे चलता है, चलना क्या हो गया? क्रिया। वह धीरे धीरे चलता है, धीरे धीरे क्या हो गया? चलने की विशेषता हो गई। तो क्रिया की विशेषता है कि वह धीरे धीरे चलता है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्रिया विशेषण के भेद प्रयोग के आधार पर और रूप के आधार पर। और एक मिसिंग है यहाँ पर, अर्थ के आधार पर, तो टाइपिंग में गलती हुई है, रूप के आधार पर हो गया है। तो हम इन तीनों को देखेंगे, प्रयोग के आधार पर, रूप के आधार पर और अर्थ के आधार पर। आइए देखते हैं प्रयोग के आधार पर। साधारण क्रिया विशेषण, इसमें भी तीन प्रकार है। प्रयोग के आधार पर इसमें तीन प्रकार है, साधारण क्रिया विशेषण, संयोजक क्रिया विशेषण, अनुबंध क्रिया विशेषण। अब हम तीनों को बारी-बारी से देखते हैं और इसके उदाहरण को भी देखते जाएंगे ताकि समझ में आसानी से आ जाए। साधारण क्रिया विशेषण क्या है? जिन क्रिया विशेषणों का प्रयोग किसी वाक्य में स्वतंत्र रूप से होता है उसे साधारण क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे अरे सांप कहाँ गया। यहाँ पे जो वाक्य है वह साधारण और स्वतंत्र रूप से प्रयोग किया गया है, तो इस प्रकार से जो वाक्य है वह साधारण क्रिया विशेषण हो गए। अब संयोजक क्रिया विशेषण देखते हैं। जिन क्रिया विशेषण का संबंध किसी उपवाक्य से होता है उसे संयोजक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे जहाँ तुम जाओगे मैं वहीं जाऊंगा या वहीं मैं जाऊंगा।
तो यहाँ क्या है, एक वाक्य दूसरे वाक्य पर आश्रित है। तो इस प्रकार से संयोजक क्रिया विशेषण का उदाहरण हमने देखा। अब अनुबंध क्रिया विशेषण, अनुबंध क्रिया विशेषण क्या है? जिन शब्दों का प्रयोग निश्चय के किसी भी शब्द भेद के रूप में हो सकता है, जैसे वह काम तो गलत ही हुआ, यानी यहाँ पर निश्चय दर्शा रहा है कि जो काम हुआ है वह गलत हुआ है, किसी निश्चितता के दर्शाता है, वह हुआ अनुबंध क्रिया विशेषण। चले आगे बढ़ते हैं। रूप के आधार पर क्रिया विशेषण। रूप के आधार पर भी तीन प्रकार के क्रिया विशेषण है, मूल क्रिया विशेषण, स्थानीय क्रिया विशेषण और यौगिक क्रिया विशेषण। अब हम इन तीनों को बारी-बारी से देखेंगे और उसके उदाहरण को भी देखते जाएंगे। मूल क्रिया विशेषण क्या है? जो शब्द दूसरे शब्दों से मिलकर नहीं बनते उन्हें मूल क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे पास, दूर, ऊपर, आज आदि। इस प्रकार से जो शब्द है वो मूल शब्द है, वो किसी दूसरे शब्द से मिलकर नहीं बने हैं। तो इस प्रकार से मूल शब्द, मूल क्रिया विशेषण इस प्रकार के शब्द हुए। अब अस्थानीय क्रिया विशेषण देखते हैं। ऐसे अन्य शब्द भेद जो बिना अपने रूप में बदलाव किए किसी विशेष स्थान पर आते हैं, स्थानीय क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे वह अपना वह अपना सिर पढ़ेगा, तो यहाँ सिर पढ़ेगा, इसमें कुछ बदलाव नहीं हो सकता है, तो इस प्रकार से स्थानीय क्रिया विशेषण हुआ ऐसे वाक्य। आइए दूसरा उदाहरण देखते हैं स्थानीय क्रिया विशेषण के, जैसे वह दौड़ कर चलता है। अब चलना क्या है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं है, तो इस प्रकार से इस जैसे ये जो वाक्य हैं, ऐसे वाक्य जहाँ पे आए वे स्थानीय क्रिया विशेषण के उदाहरण होते हैं। आइए अब देखते हैं यौगिक क्रिया विशेषण। जो दूसरे शब्दों में प्रत्यय या पद आदि लगाने से बनते हैं उन्हें यौगिक क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे रात भर, मन से, यहाँ, वहाँ, चुपके, पहले आदि। तो जो शब्द दूस, दूसरे शब्दों में प्रत्यय या पद लगाने से बनते हैं उन्हें यौगिक क्रिया विशेषण कहते हैं। तो उदाहरण में जो भी शब्द दिए गए हैं या तो वे अपने आप में खास हैं या प्रत्यय हैं। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं अर्थ के आधार पर क्रिया। अर्थ के आधार पर क्रिया जिसमें पहला है स्थानवाचक क्रिया विशेषण, दूसरा कालवाचक क्रिया विशेषण, तीसरा परिणामवाचक क्रिया विशेषण, चौथा रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अब हम इन चारों को बारी बारी से देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे स्थानवाचक क्रिया विशेषण किसे कहते हैं। जिस अविकारी शब्दों से क्रिया के व्यापार के साथ का पता चले उसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे यहाँ, सामने, नीचे आदि। दूसरा है कालवाचक क्रिया विशेषण। जिन अविकारी शब्दों से क्रिया के व्यापार के समय का पता चलता है उसे कालवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे आज, कल, परसों, पहले, अब तक आदि। तीसरा है परिणामवाचक क्रिया विशेषण। जिन अविकारी शब्दों से क्रिया के परिमाण और उसकी संख्या का पता चलता है उसे परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे बहुत, जरा, खूब आदि। अगला है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। जिन अविकारी शब्दों से क्रिया की रीति या विधि का पता चलता है उसे रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहते हैं, जैसे सचमुच, ठीक, अवश्य, फटाफट आदि। तो इस प्रकार से हमने आज क्रिया विशेषण को पढ़ा। मिलते हैं किसी दूसरे टॉपिक के साथ, तब तक वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।